भूतसङ्घनायकं विशालकीर्तिदायकं काशीवासलोकपुण्यपापशोधकं विभुं नीतिमार्गकोविदं पुरातनं जगत्पतिं काशिकापुराधिनाथ कालभैरवं भजे। कालभैरवाष्टकं पठन्ति ये मनोहरं ज्ञानमुक्तिसाधनं विचित्रपुण्यवर्धनं शोकमोहदैनलोभकोपतापनाशनं यान्ति कालभैरवाङ्घ्रिसन्निधि नरा ध्रुवं। काशिकापुराधिनाथ कालभैरवं भजे, कालभैरवं भजे।
प्रिय मित्रों, मैं आपका दोस्त Ganesh Avhad अब सभी मित्रों का आपके अपने YouTube channel Om take की दुनिया में हृदय से हार्दिक स्वागत करता हूँ। मित्रों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को अंत तक अवश्य देखिए और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए।
भैरव का अर्थ होता है भय का हरण करके जगत का भरण करने वाला। ऐसा भी कहा जाता है कि भैरव शब्द के तीन अक्षरों में ब्रह्मा, विष्णु और महेश तीनों की शक्ति समाहित है। भैरव शिव के गण और पार्वती के अनुचर माने जाते हैं। हिंदू देवताओं में भैरव का बहुत ही महत्व है। इन्हें काशी का कोतवाल भी कहा जाता है। काशीखंड में इसके बारे में एक विस्तार से अध्याय है। भैरवनाथ का उल्लेख शैव परिवार के देवता के रूप में किया गया है। शैवागमन में चौसठ प्रकार के भैरवों का उल्लेख मिलता है। उनके आठ वर्ग हैं। इन आठ वर्गों के प्रमुख को अष्टभैरव के नाम से जाना जाता है। उल्लेख है कि शिव के रुधिर से भैरव की उत्पत्ति हुई। बाद में उक्त रुधिर के दो भाग हो गए, पहला बटुक भैरव और दूसरा काल भैरव। मुख्यतः दो भैरवों की पूजा का प्रचलन है, एक काल भैरव और दूसरे बटुक भैरव। पुराणों में भगवान भैरव को असितांग, रुद्र, चंड, क्रोध, उन्मत्त, कपाली, भीषण और संहार नाम से भी जाना जाता है। भगवान शिव के पांचवें अवतार भैरव को भैरवनाथ भी कहा जाता है। नाथ संप्रदाय में इनकी पूजा का विशेष महत्व है। दोस्तों, आज हम भैरवनाथ के एक ऐसे रहस्यमय मंदिर के बारे में जानकारी लेने वाले हैं जिसके बारे में मान्यता है कि वहां पर भूतों का मेला लगता है और उस स्थान का नाम है आगडगांव का भैरवनाथ मंदिर। महाराष्ट्र राज्य के अहमदनगर शहर से लगभग 20 किलोमीटर की दूरी पर आगडगांव का भैरवनाथ मंदिर स्थित है। शहर से गुजरते हुए बुरहाननगर, कपूरवाड़ी से आगडगांव पहुंचा जा सकता है। यह स्थान चांद बीबी के महल से 8 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। प्रसिद्ध आगडगांव के भैरवनाथ मंदिर तक बाय रोड आसानी से पहुंचा जा सकता है क्योंकि महाराष्ट्र राज्य मार्ग परिवहन महामंडल की बसें महाराष्ट्र के सभी प्रमुख स्थलों से अहमदनगर के लिए आसानी से उपलब्ध हैं। इसके अलावा कैब, टैक्सी और प्राइवेट वाहनों से आगडगांव तक जा सकते हैं। यह मंदिर ट्रेन के माध्यम से सभी प्रमुख शहरों से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। यहाँ का निकटतम रेलवे स्टेशन अहमदनगर है जो यहाँ से केवल 20 किलोमीटर की दूरी पर है। यह भैरवनाथ का एक बहुत ही प्राचीन मंदिर है। इसमें कोई शिलालेख नहीं है।
हालांकि मंदिर के बनावट से यह स्पष्ट होता है कि इस भव्य पत्थर के मंदिर को किसी विशालकाय व्यक्ति या राक्षसों ने अपार शक्ति के साथ बनाया होगा, क्योंकि लगभग आठ से दस फीट लंबे ठोस पत्थर के खंभे इस बात के साक्षी हैं। मंदिर के पास उदासीन बाबा की गादी है। बाबा के निधन के बाद मंदिर क्षेत्र में उनकी समाधि बनाई गई। यहाँ पर ऐसी चौबीस समाधियां हैं और उन पर चौबीस पादुकाएं रखी हुई है। इससे पता चलता है कि मंदिर चौबीस पीढ़ियों पुराना है। मंदिर में काल भैरवनाथ और मां जोगेश्वरी की मूर्तियां हैं। पत्थर में उकेरी गई और रखी गई इन मूर्तियों को कभी भी स्थानांतरित नहीं किया जा सकता है। बाहर सभामंडप या मंदिर में एक कछुए की मूर्ति है। मंदिर के खंभों पर खुदी हुई सांप की प्रतिमा भी है। मंदिर के उत्तर दिशा में एक सरोवर भी है। भक्तों का मानना है कि अगर सांप के काटने वाले व्यक्ति को इस स्थान पर नीम के पेड़ के नीचे रखा जाए तो सांप का जहर तत्काल उतर जाता है। मंदिर के प्रवेश द्वार पर तीन राक्षसों के सिर हैं। उनके नाम अगडमल, देवमल और रतमल है। ऐसी मान्यता है कि इन राक्षसों ने भगवान के आदेश पर एक रात में मंदिर का निर्माण किया था। बगल में एक बड़ा नीम का पेड़ है जिसे विष्णु वृक्ष कहते हैं। कई भक्त इस पेड़ के नीचे खड़े होकर भगवान से मन्नत मांगते हैं। इस पेड़ की पत्तियां कड़वी नहीं है। भैरवनाथ मंदिर के पास चैत्र महीने में मेला लगता है। इस समय गंगा से जल लाकर भगवान को स्नान कराया जाता है और भव्य शोभायात्रा निकाली जाती है और सजावटी आतिशबाजी की जाती है। भैरवनाथ के जन्म समारोह के दिन दिन भर भंडारा कार्यक्रम होता है और आधी रात को जन्मोत्सव होता है। इस दौरान धार्मिक कार्यक्रम जैसे भजन कीर्तन आदि होते हैं। इस मंदिर पर आधारित एक मराठी फिल्म शिव अवतार काल भैरव भी बनाई गई है। काल भैरवनाथ के जन्म की कहानी काशीखंड में प्रसिद्ध है। भगवान शंकर ने उत्पीड़क राक्षसों को मारने की जिम्मेदारी भैरवनाथ पर रखी थी। भूतों का मेला यह आगडगांव की एक विशेषता है। यह महाराष्ट्र की एकमात्र ऐसी प्रसिद्ध यात्रा है। कुछ राक्षस भैरवनाथ के भक्त भी थे। कहा जाता है कि मेले के दूसरे दिन सोमवार की रात को राक्षस दर्शन के लिए आते हैं और उनकी यात्रा भगवान द्वारा पूरी की जाती है। एक बार गांव के तेल व्यवसायी गोपीनाथ करपे यात्रा के दिन मंदिर के पास दीपमाली के पास अपना तेल का घड़ा भूल गए। यह बात उन्हें सोमवार की रात को याद आई। जब रात को अपना घड़ा लेने वे मंदिर में आए तो वहां सभी राक्षसों और भूतों को नाचते देखकर डर गए, परंतु भगवान ने उसे दर्शन दिया और उससे कहा कि यह सच किसी को न बताना। कई दिनों तक करपे ने इस बात का ध्यान रखा, लेकिन फिर कुछ दिनों के बाद उसने यह बात ग्रामीणों को बताई। फिर इसके कुछ ही देर बाद उनकी मौत हो गई। यह कहानी आज भी यहाँ के गांव वाले सुनाते हैं। देवस्थान ट्रस्ट ने यहाँ पर अन्नदान अभियान शुरू किया है। हर रविवार को यहाँ पर सभी भक्तों को मुफ्त में भोजन परोसा जाता है। इस भोजन में बाजरे की भाकरी, आमटी, प्याज, नींबू, चावल, मिर्च की चटनी इत्यादि होता है। मित्रों, आशा है कि आपको यह वीडियो पसंद आई है और इस वीडियो को हम ईश्वर समर्पित करते हैं। धन्यवाद।